हाँ तो नमस्कार दोस्तों, आप सभी का मौसम विभाग यूट्यूब चैनल Phle Dekho Phle Sikho में बहुत बहुत स्वागत है। जी हाँ दोस्तों, देख सकते हैं मौसम विभाग को लेके एक बहुत ही बड़ी जो खुशखबरी है हमारे सामने निकल के आ रही है। जैसा कि आप सभी को दिखाई दे रहा है 18 जून तक जो है मानसून आने के आसार नजर आ रहे हैं। यहाँ पे बताया जा रहा है मौसम विभाग द्वारा कि लगभग 16 जून से लेकर 18 जून तक, यानी कि दो दो तीन दिन तक जो मानसून है काफ़ी ज़्यादा तीव्र गति पर जो है प्रत्येक राज्य के अंतर्गत जो है पहुँचने वाला है। यानी कि जो मानसून है अब प्रत्येक राज्य के अंतर्गत जो वर्षा है वो लेके आ रहा है। देख सकते हैं कितनी बड़ी ब्रेकिंग न्यूज हमारे सामने निकल के आ रही है मौसम विभाग को लेके। पूरे देश के अंतर्गत जो है हाई अलर्ट जारी कर दिया है। काफ़ी क्षेत्र ऐसे हैं जिनके अंतर्गत बाढ़ की स्थिति बन सकती है, यानी कि भारी मात्रा में जो है तूफान चक्रवात जो है अपना जो विकराल रूप है वो धारण कर सकता है। तो दोस्तों देख सकते हैं मौसम विभाग की कौन सी बड़ी अपडेट निकल के सामने आ रही है। अगर आपने अभी तक हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो दोस्तों ऐसे ही मौसम विभाग से संबंधित पल पल की अपडेट हमारे यूट्यूब चैनल के माध्यम से अगर आप देखना चाहते हैं तो दोस्तों इस वीडियो के नीचे जो आपको रेड सब्सक्राइब का बटन दिखाई दे रहा है उसको दबा के दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब कर लें। इसके साथ ही दोस्तों अगले वीडियो का नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल के आइकन को दबाना बिल्कुल ना भूलें। दोस्तों वीडियो पसंद आता है तो वीडियो को लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों मित्रों के बीच शेयर करें ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोग जो है मौसम विभाग की जो जानकारी है वो देख पाएँ हमारे यूट्यूब चैनल के माध्यम से। तो दोस्तों चलिए ले चलते हैं आपको मौसम विभाग की कौन सी बड़ी अपडेट जो है निकल के सामने आ रही है। तो दोस्तों देख सकते हैं यहाँ पे स्पष्ट रूप से देख सकते हैं अमर उजाला की जो ऑफिशियल इन्फॉर्मेशन है 15 जून 2019 को भीषण गर्मी के बीच राहत की खबर, 16 जून से एक हफ्ते जमकर होगी प्री मानसून बारिश। तो दोस्तों देख सकते हैं यहाँ पे स्पष्ट रूप से बताया गया है कि जून 16 जून से लेके एक हफ्ते तक यानी कि लगभग उन्नीस अट्ठारह उन्नीस तारीख तक जो है भारी मात्रा में जो प्री मानसून है वो अपना असर दिखा सकता है। तो देख सकते हैं यहाँ पे कौन सी अपडेट जो है निकल के आ रही है। देख सकते हैं उत्तराखंड में रविवार को अगले एक हफ्ते तक बारिश होने के आसार। इस दौरान 16 से 19 जून तक ज़्यादातर क्षेत्रों में मध्यम वर्षा हो सकती है। वहीं अगले, वहीं उसके अगले तीन दिन बाद जो है बारिश में हल्की सी कमी जो है आ सकती है। यहाँ पे देख सकते हैं मौसम विभाग की ओर से जारी बुलेटिन के अनुसार रविवार को प्रदेश में ज़्यादातर क्षेत्रों में हल्की बारिश जो है हो सकती है, यानी कि लगभग सोलह तारीख सोलह जून को जो है काफ़ी ज़्यादा हल्की बारिश, लगभग पिचहत्तर प्रतिशत जो स्टेट हैं उन स्टेटों में हल्की बारिश होगी। जैसा कि आज सुबह से ही मौसम जो है सोलह जून को हल्की हल्की बारिश प्रत्येक स्टेट के अंतर्गत दिखाई दे रही है। मैदान और पहाड़ में कुछ इलाकों में गरज के साथ बौछारें पड़ने व तेज रफ्तार से आंधी चलने का अनुमान जो है मौसम विभाग द्वारा बताया गया है। मौसम केंद्र निदेशक विक्रम सिंह ने बताया कि उन्नीस जून के बाद बारिश में कमी हो जाएगी, इक्कीस जून तक बारिश काफ़ी कम हो जाएगी। उन्होंने बताया कि यह प्री मानसून की बारिश है, प्रदेश में मानसून जो है जुलाई के पहले हफ्ते में पहुंचने की यहाँ पे आशंका बताई जा रही है। उससे पहले जो है ये प्री मानसून जो है स्टार्ट हो चुका है। लगभग सोलह से जून से लेके इक्कीस जून तक जो प्री मानसून है इसका असर आपको देखने को मिलेगा। उसके बाद आप यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे स्पष्ट रूप से बताया गया है दून में चालीस डिग्री छूने को बेताब पारा। उससे पहले आप यहाँ पे देख सकते हैं, वहीं मौसम विभाग ने अगले दो तीन दिन तेज गर्मी पड़ने का अनुमान जताया है। विभागीय बुलेटिन के अनुसार अगले दो तीन दिन प्रदेश में अधिकतम सामान्य तापमान दो से चार डिग्री तक अधिक रह सकता है। इसके चलते लोगों को गर्मी और उमस झेलनी पड़ सकती है। बारिश बारिश जो है शुरू होने के बाद अधिकतम तापमान में कमी आ सकती है। टुन में पारा 40 डिग्री का आंकड़ा छूने की ओर है। एक दिन मामूली कमी के बाद शुक्रवार को फिर पारे में बढ़ोतरी यहाँ पे नजर आ रही है। देख सकते हैं शहर में अधिकतम तापमान जो है forty thirty nine point four degree जो है टेम्परेचर जो है पहुँच चुका है। यहाँ पे आप देख सकते हैं पिछले दो रात हल्की बारिश और आंधी से राजधानी के तापमान में कुछ कमी जो है महसूस हो रही है। बुधवार को जहां अधिकतम टेम्परेचर उनचालीस डिग्री था, वहीं बृहस्पतिवार को अड़तीस पॉइंट तीन डिग्री और शुक्रवार को यहाँ पे देख सकते हैं शुक्रवार को लगभग उनचालीस पॉइंट चार डिग्री दोबारा से टेम्परेचर पहुंच चुका है। इसके बाद शुक्रवार पूरे दिन लोगों को गर्मी और उमस झेलना पड़ सकता है। यहाँ पे देख सकते हैं टुन में न्यूनतम टेम्परेचर 25 डिग्री सेंटीग्रेड तक पहुंच गया है। इसके कारण रात को भी लोगों को राहत नहीं मिल पा रही है। मौसम विभाग ने आज भी राजधानी दून और उसके आसपास के क्षेत्रों में तेज गर्मी पड़ने का अनुमान बताया है। तो आप देख सकते हैं 16 जून से लेके और लगभग 19 या 21 जून तक जो है यहाँ पे दो तीन दिन भारी बारिश की यहाँ पे प्री मानसून की आसार यहाँ पे मौसम विभाग द्वारा बताया जा रहा है। जैसा कि आज 16 जून से लेके सुबह से लेके काफ़ी प्रदेशों में हल्की हल्की जो बारिश है वो नज़र भी आ रही है। तो दोस्तों देख सकते हैं यहाँ पे स्पष्ट रूप से जो भी मौसम विभाग ने जानकारी बताई है एकदम सटीक जानकारी है। दोस्तों ऐसी ही जानकारी हमारे यूट्यूब चैनल के माध्यम से आप देखना चाहते हैं मौसम विभाग से संबंधित पल पल की अपडेट, तो दोस्तों अभी वीडियो को लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें। दोस्तों वीडियो पसंद आता है तो वीडियो को शेयर भी करें ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोग जो है इसका लाभ उठा सकें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।